पास सक रहते थे तो बहुत ध्यान से सुनना है तो भक्त काल की बात जब भक्ती भक्त होते थे व्रंदावन में सब भक्त थे मीरा भाई आदी सब यहीं थे तब एक गूड भक्त था उसका इतना प्रचार नहीं था तो शाम को सारे भक्त लगवग कोई सेवा कुंज में चाहिंध़ा भक्त के तट बेटीती हर भक्त नियम होता था था क्ल मेरे थाकुर जी का उत्सव है तम सबन में शाजितनी को लेकर अरो आइं थो अधि जा रहे है महाराज, उसके घर उत्सव वोगो, महां पर ठाकुर जी आनंद करेंगे। पिर कल किसी और के यह उत्सव तो सारे ठाकुर जी वहां जा रहे हैं, घर के ठाकुर जी, मंदिरों के नहीं। तो एक बारे एक रूझी मनदिली के भक्त सब आपस में कर रहे थे, लो जो किसी धो करिवो कारीक्रम एंगी जो थे जो कते अंगँ कर लुगो तेरे नहां भाई рьुम सारे बट में ह में ईत्सव तो जिए खाता जी नहीं हो जातार बन सुअगो वाईशनब बुलाए जाएं, क्यों ना बुलावे तो सबन कू, तो बुले कि कोई ने अगर मेरे ठाकुर जी को देखकर के यो कह दे, ये कैसे ठाकुर जी, मेरे चित्त को बड़ी पीडा हो जाएगी, कोई कहीं मेरे ठाकुर जी को देखके यो नहीं कह दे, ये कैसे ठाकुर जी अब तो जैसी उसने ये बात कही तो बागियों के मन में आ गया बोले ऐसे कैसे ठाकुर जी अब तो सब पीछे पड़ गए बोले अब तो तू अपने घर अपनी कुटियां में हमको बुला हम तो जरूर आएंगे और हम सोगंद खाके कह रहे हम बिल्कुल नहीं कहेंगे यह कैसे ठाकुर जी वाने सब से सोगंद लेली सब सोगंद खाओ तुम मैंसे कोई ने कहेंगो तू अपने यहां भुला अगले दिना वाने उच्छब रखो और उच्छब में वाने सबरे बुलाएं जैसे सबने वाकी कुटियां में प्रवेश्क कियो चारों तरफ घुम चौकी के ऊपर एक मठका रखा था मठके पर यु मोंगरा के पुश्प लगे थे उसी मैं इत्र लगा था उसी पई तिलक चंदन आदि रख़ा था उसी पर वस्तर पदराय उये थे उसी माला चंदन आदि सबता उसी के सन्मख हो जोले ये अरे मेरे ठाकुर जी अब नहीं तो भी सब भोलगा, यह कैसे ठाकुर जी? भूले, मैंने मना करी, तुम लोग मत भूले है, तुम क्यों बोले? अरे भाईया, छमा कर दे, सब पाम पकड़े, भाईया, छमा कर दे, लेकिन सुन बैठ, एक बार बता तो सही है, यह कैसे ठाकुर जी? यह मतका वाले ठाकुर जी, कैसे ठाकुर जी? उसके नित्र सजल हो गए, भाईया, हम इतने सौभाग गिशाली तो नहीं है, कि हमको श्री राधारमनलाल की प्रत्यक्ष रज मिल जाए, हम इतने सौभाग गिशाली तो नहीं है, साक्षात कुमर कनाई की ब्रजरज मिल जाए, या ब्रज में उनने विच्रण कियो लेकिन हजारों लाखों वर्ष पहले कियो प्रत्यक्ष अभी की ताजा उनकी चरण चिन्न की रज तो मिलना सके लेकिन मैंने सत्संग में सुनो है कि ठाकुर्जी को भजवेवारे वैश्नव उनकी चरण रज ठाकुर्जी के चरण रज के समान है तो मैं यही करूँ पूरे वरंदावन में विच्रण करूँ और जहां कहीं से भी वैश्नव निकल के जा मैं उन सबन की चरण रज लेकर कि आऊं और यहां मटका में भर लओं उन सबन की रजन को ही अपने शामा शाम के रूप में मान कर कि यहां मटका की नित्य पूजा करूँ नित्य सेवा अर्चना बंदना करूँ तब सब बोले यही है ठाकुर्जी यही है असली ठाकुर्जी तो भया भक्तन में मती भक्तन में गती भक्त चरण रज सदा लुभाने तब जानो गिर्धर अपनों करे जाने तब समझो कि ठाकुर्जी ने आपको अपना माना क्योंकि बंद्वों देखो किसी की भी हो जाएगी रामन बहुत बक्ति करता था संकर जी की già āट गंटेे कासी पर बैट करके 10-10-24 गंटे कोवीस तो अब के लिए कहा जाएगा २िए सत्यूग तेया अध्याल पर के राक्षट 267 साथ वर्ष तक सा抓 के भक्ति करते थे भक्ति हो जलना कोई बड़ी बात नहीं देवभक्ति में पुष्टता हो जाना देवभक्ती में आपका मल लग जाना कोई बड़ी बात नहीं है must a consistent प्रेम होना यह बड़ी बात क्यों कि आप जैसे किसी के समीप जाओ उसमें दोश आपको दिखेगा, यह निश्यत है, किसी संत के पास चले जाओ, किसी भक्त के पास चले जाओ, किसी वैशनव के पास चले जाओ, किसी नाम साधक के पास चले जाओ, किसी साधन सद्ध के पास चले जाओ, ब्रजर उपासक के पास चले जाओ, एक एक अनुमान से ज़्यादा उसका संग करने लगोगे, उसमें भी दोष दिखेगा आपको, और जहां दोष दिखाने कि आपकी भक्ति नश्ट, ठाकुर जी में दोष नहीं दिखता है, ठाकुर जी बिचारी योई बेटे रहेंगे, कचु खवाये दो, खालेंगे, कचु पहनाये दो, पहन लेंगे, जह वो हो ही जाएगा, इसलिए वैश्नव भक्त होना बड़ी कठन बात है, पर यदी हो गए, तो समझ जाना ठाकुर जी ने आपको स्विकार कर लिया, आपको अपना लिया, तो ऐसे भाया, इस प्रकार से,